कॉंग्रेस मैं आपको एक बात लिखके दे देता हूं भी कॉंग्रेस मद्यप्रदेश के चुनाओं को स्वीप करेगी बीजेपी वहाँ दिखाई नहीं देगी मैं आपको गैरंटी करके आप लिख लो और उस समय उजे बता देना नमस्कार अब हपी नुइ येर तो नहीं कर सकता हूं बट आढ़ाँस में आपको हपी नुइ येर में सोच रहा था प्रेस कांफरेंस के की बारे में मैंने सोचा, तो मैंने सोचा कि Happy New Year का मैं भी आज आपसे एक सवाल पूछूँगा, उबाद में मतलब जब आपने सब पूछ लिए तो मैं पूछूँगा, मैंने सोचा है आप सब के लिए भारत जोड़ो यात्रा अब दिल्ली तक पहुँची है और हम सब को बहुत कुछ सीखने को मिला समझने को मिला बहुत अच्छा एक्सपीरिंस रहा है लक्ष आप जानते हैं हिंदुस्तान में जो डर, नफरत, हिंसा फैलाई जा रही है, उसके खिलाफ ये यात्रा है और मुझे लगता है कि काफी सिक्सेस्फुल यात्रा रही है अभी तक जो शायद हमने सोचा भी नहीं था उससे भी जादा इस यात्रा ने अचीव कर दिया है बिरोजगारी का मुद्दा भी है महंगाई का मुद्दा भी है और जो हिंदुस्तान में इंकम इनिक्वालिटी आ रही है चुन्हों है लोगों के पास अर्बों रुपए और बाकी हिंदुस्तान के पास कुछ नहीं ये भी हमारा एक मुद्दा है परस्टनली जब मैंने यात्रा शुरू की मेरी सोच थी कि ये कन्या कुमारी से कश्मीर तक एक यात्रा है और मैंने अपने साथ में कुछ ले नहीं गया मैंने का देखो मैं जाऊंगा और मैं एक्सपिरियन्स करूँगा मैं कोई मतलब प्रिकंसीव नोशन नहीं ले जाऊंगा तो शुरूआत ये ठीक ही शुरूआत में लगा कि भाई थेको हम पैदल चलना है मगर फिर आस्ते आस्ते पता लगने लगा कि एक्चली ये जो यात्रा है इसको मैंने नदी भी कहा है ये एक जीवत चीज़ है इसकी एक आवाज है इसकी भावनाए हैं फिलिंग्स है और ये एक प्रकार से हिंदुस्तान की भावनाए हैं फिलिंग्स हैं तो ये यात्रा हमें ये चीज़े बता रही है तो मुझे ऐस ए इंडिविज्वल काफी सीखने को मिला और मैं सब को धन्यवाद करना चाहता हूँ जो भी हमारे साथ आए आप लोग में से बहुत लोग आए और खास्तोर से जो हमारे उपर आकरमन करते हैं मेरे जो RSS के BJP के मित्र हैं उनको भी मैं धन्यवाद करना चाहता हूँ क्योंकि actually हो क्या रहा है जितना वो आकरमन करते हैं उतनी हमको अपनी position improve करने का मौका मिलता है तो मैं चाहता हूँ और मैं seriously बोल रहा हूँ मैं चाहता हूँ कि वो थोड़ा और जोरों से करें और aggressively करें तो Congress Party को और हमें मतलब अपनी जो ideology है वो अच्छी तरे और अच्छी तरे समझ आए एक प्रकार से मैं उनको अपना गुरू मानता हूँ कि वो मुझे रास्ता दिखा रहे हैं कि क्या नहीं करना चाहिए react कैसे करना चाहिए और अच्छी training दे रहे हैं मुझे तो उनका भी मैं धन्यवाद करना चाहिए नहीं देखिए जैसे मैंने कहा मेरे लिए जैसे कल मैं किसी दर बात कर रहा था उन्होंने मुझे से पूछा कि देखो यात्रा के बाद क्या होगा हमें planning करनी है कि यात्रा के बाद क्या करेंगे काफी लोगों ने कहा है इस्ट वेस्ट यात्रा कोई और कुछ और कह रहे हैं और मैंने उनको जवाब दिया देखिए ये जो हमारी यात्रा है ये हमें कुछ बताने की कोशिश कर रही है ये हमें कुछ बोल रही है और अगर हम उसको सुने बिना कुछ और काम करना शुरू कर देखिए यात्रा के बाद क्या होगा तो एक प्रकार से ये जो हिंदुस्तान की आवाज है उसका अपमान है तो मैं वो नहीं करना चाहता हूँ रही बात विपक्ष की मैं जानता हूँ कि विपक्ष के नेता सारे के सारे हमारे साथ खड़े हैं और वो मतलब वो clearly हमें मालूम है बट आज के हिंदुस्तान में compulsions भी होते हैं political compulsions होते हैं दूसरे compulsions होते हैं तो मैं उस पे comment नहीं करना चाहता हूँ कि क्यूं आ रहे हैं क्यूं नहीं आ रहा है कौन आ रहा है कौन नहीं आ रहा बस मैं यह कहना चाहता हूँ कि भारत जोड़ो यात्रा के दर्वाजे जो भी भारत को जोड़ना चाहता है उसके लिए खुले हैं किसी को हम रोकने वाले नहीं तूसरी बात विचारधारा में similarities होती हैं तेकि नफरत और हिंसा और महबत में similarity नहीं होती है diametrically opposite चीज़े हैं मगर बहुत सारे लोग हैं और उसमें से अखिलेश जी हैं मायवती जी हैं बहुत सारे लोग हैं जो महबत का हिंदुस्तान चाहते हैं मैं जानता हूँ नफरत का हिंदुस्तान नहीं चाहते हैं तो रिष्टा तो है उनके साथ ideological रिष्टा और भारत जोडने का और नफरत को मिटाने का रिष्टा है आपने मतलब 6-7 question एक question में पूछ लिया देखिए सबसे पहले मेरा लक्ष हिंदुस्तान को एक alternative vision देने का है alternative दृष्टिकोन देने का है एक नया तरीका देने का है सरकार की कमिया हैं उसमें मैं आपको बता सकता हूँ बेरोजगारी, economic mismanagement नोट बंदी, गलत GST, चाइना ये कमिया हैं, गलतियां की है मगर मेरी अप्रोच यात्रा के साथ ये है कि हम हिंदुस्तान को एक सोचने का जीने का नया तरीका देने की कोशिश करने हैं तो अगर आप details चाहते हैं तो आप मुझसे पूछिए, चाइना के बारे में पूछिए शायद आप वो ना पूछे पता नहीं बाकी चीदों के बारे में पूछ सकते हैं पट ब्रॉडली ये है पता नहीं ये मतलब ये कहां है ये मतलब दिल्ली में तो हैं न हम ये कहीं ओम रखें ये भाईया AICC office है नहीं है अभी है ना तो मुझे पता नहीं मतलब मुझे तो लग रहा है भाईया पता नहीं मेरी दूसरी reality हो आपकी दूसरी reality हो मगर मुझे तो ये new daily दिख रहा है और कुछ एक हाँ तो बहुत campaign चलाते हैं उनके पास पैसे की कोई कम ही नहीं है campaign ही campaign चलाते रहते हैं मगर जो मैंने कहा और बड़ी interesting बात है और मैं इसको 99% बिलीव करता था 100% बिलीव नहीं करता था मगर अब मैं 100% बिलीव करता हूँ कि सच्चाई को कोई भी campaign कितना भी पैसा नहीं छपा सकता, नहीं मिटा सकता तो यह मेरे लिए बहुत मतलब interesting observation है और जैसे मैंने कहा अभी कितने लगाए होंगे 5-6,000 क्रोड लगा दी होंगे थोड़े और लगाईए कमीनी है पैसे की डालिये और थोड़ा डालिये लगाईए कुछ असर नहीं पड़ता है दिखिए दो चीज़े हैं इसमें मैं भारत जोड़ो यात्रा कर रहा हूँ ठीक है अब सरकार चाहती है कि मैं बीपी गाड़ी में भारत जोड़ो यात्रा करूँ कहते हैं आपका प्रोटोकॉल है कि आप हमें तंग मत करो आप बुलिट प्रूव गाड़ी में बैठके तन्या कुमारी से कश्मीर तक चलो अब यह मेरे लिए तो acceptable नहीं है अब यात्रा में आप मुझे समझाइए भारत जोड़ो यात्रा में मैं बीपी गारी में कैसे बैठूँ अच्छा जब उनके नेता उनके senior नेता बीपी गारी से भार आ जाते हैं तो फिर कोई चिठी नहीं जाती उनके नेताओं ने रोडशो किये हैं खुली जीप में गए हैं उनके ही प्रोटोकॉल के खिलाफ है वो मुझे लिख रहे हैं कि भाई आप बीपी गारी से निकल गए तो उनके लिए प्रोटोकॉल अलग मेरे लिए प्रोटोकॉल अलग और सारे CRPF के लोग जानते हैं सीनियर्स जानते हैं कि मेरी सेक्यूरिटी के लिए क्या करना है और हमारी सेक्यूरिटी बीपी गारी में मतलब मैं कैसे चलूँ आप बिता दो मुझे चला ही नहीं जा सकता है भारत जोड़ो यात्रा में पैदल जाना है तो ये तो मतलब पता नहीं है शायद केस बना रहे हैं कि राहूल गांदी मतलब अपनी सेक्यूरिटी तोड़ता जा रहता है तोड़ता रहता है केस बना रहे है बनाईए भाई मुझे बताओ एक बात मुझे समझा मुझे समझ नहीं आ रही बात ये टी-शर्ट से आपको इतनी डिस्टर्बंस क्यों हो रही है मतलब एक भी यहाँ टी-शर्ट में नहीं बैठा है तो क्या आप चाहते हो मैं स्वेटर पहन लूँ मतलब इससे इतनी डिस्टर्बंस क्यों यह लोगों को अच्छा तो मैं ऐसे करूँगा यातरा के बाद मैं वीडियो बनाऊंगा कि टी-शर्ट में कैसा कैसे चला जाता है और ठंड को कैसे कंफरंट किया जाता है बना दूँग आपके लिए यह अपने स्वेटर क्यों पहन रखा है नहीं इसका कारण यह नहीं है इसका कारण यह कि आप सर्दी से डरते हो इसका कारण नहीं है कि सर्दी है आप सर्दी से डरते हो मैं सर्दी से डरता नहीं हूँ सिदी जी बात है नहीं नहीं कहने दीजे न्यूवियर्स न्यूवियर्स दे अब देखिये, देखिये, अब देखिये, मोधी जी के प्रेस कॉंफिल नहीं तो मैं उनके भी दो-三 फेस्टें सप्लिमेंटरी आपको दे देता हूं, नहीं, आपको सीरियुसली बताओ, मुझे ठंड ही नहीं लग रही है, अभी तक और मैं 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 पता नहीं मुझे लगने रही है मगर मैंने मैं सोच रहा हूं कि जैसे ही मुझे ठंड लगने शुरू हो जाएगी मैं मतलब स्वेटर पहनना शुरू कर दूँगा बट अभी तक मुझे ठंड नहीं लग रही है नहीं हमारे हमारी जो हमारा जो structure है जो system है उसमें हमारे जो states है वो individual decisions लेते हैं हम उनको independence देते हैं तो अब तो मैं Congress President भी नहीं हूँ तो ये सवाल आपको खारगे जी से पूछना होगा कि national level पे Congress Party की pension scheme पे क्या strategy है मगर generally Congress Party का structure है कि अगर राजिस्तान करना चाहता है और हिमाचल करना चाहता है तो उनको करने दो हम वीटो पार maintain करते हैं कि अगर बिलकुल कुछ गलत कर रहे हैं तो फिर हम उसको check करते हैं नॉर्मली हम independently करने देते हैं सबसे पहले यह hypothetical question है तो मैं इसका जवाब प्रधानमंत्री के basis पर नहीं दूँगा मगर मैं यह जरूर कह सकता हूँ कि जो हमारा शिक्षा का system है मैं पहले सोचता था कि यह इसमें structural problems है मगर यह अपना काम कर रहा है आज मैं सोचता हूँ कि यह अपना काम ही नहीं कर रहा है जो हम अपने बच्चों को vision दे रहे हैं जो हम उनको जो उनका imagination है जो हमें देना चाहिए हम दे नहीं रहे हैं तो अगर आप सबसे shocking चीज़ मैं आपको बताता हूँ मैं कन्या कुमारी से अब डिली तक आया हूँ कितने 108 दिन हो गए 108 दिन में मैंने हजारों बच्चों से बात कि और हर बच्चे से मैंने पूछा है तुम यूनिवर्सिटी के बाद कॉलिज के बाद क्या करना चाहते हो हज़ानों बच्चों से पूछा है और मुझे सिर्फ पांच जवाब मिले मतलब एक लड़की ने मुझे कहा कि मैं अपना छोटा बिजनिस चला रही हूँ और एक लड़के ने कहा कि मैं मेकैनिक बनना चाहता हूँ पट 99.9% लोग कह रहे हैं मैं लोयर, डॉक्टर, इंजिनियर, आईएस, जड़, मतलब हमारा education system हमारे बच्चों को कह रहा है कि जिन्दगी में तुमारे बस पांच काम है और reality यह है, reality सचा ही है कि यह सब बच्चे एंजिनियर नहीं बन सकते, डॉक्टर नहीं बन सकते, लोयर नहीं बन सकते, तो यह जूट है तो हम अपने बच्चों को जूट बोल रहे हैं मैं पूछता हूँ, बच्चे आते हैं कहते हैं क्या करना चाहते हो IAS अच्छा, IAS में कितने लोग जाते हैं हर साल आप अंदाजा लगाई जवाब क्या मिलता है मैं पूछता हूँ कितने लोग IAS में हर साल जाते हैं बच्चे क्या कहते हैं क्या लगता है अच्छा बताई कितने लोग जाते हैं IAS में डाइस ओ बच्चे कहते हैं पांच लाख छे लाख एक लाख, दो लाख, तीन लाख जब मैं उनको कहता हूँ भई, 150 जाते हैं दो-तीन को मैंने गलती से कह दिया, एक लड़की को कह दिया, वो रोना शुरू कर दी कि देखिए, हम उनको सही imagination ही नहीं देने हैं हम उनको रास्ता ही नहीं दिखा रहे हैं तो पहला काम जो education system है और ये top-down ये imagination को मारने का education system है ये education को खोलता नहीं है तो सबसे बड़ा काम है और ये शायद दो-तीन चार साल में नहीं होगा मगर direction ये होना चाहिए और जो new education policy वो तो बिल्कुल दूसरे direction में जा रही है तो पहले ही ये बात है दूसरी बात ये खुले तरीके से बोल दूँ इसे production nation बनना चाहिए फरक है ये ये जो देश है जो producer है जो production करता है जो जिसके पास skill है चाहे वो किसान हो चाहे वो mechanic हो चाहे वो बड़ाई हो मोची हो, नाई हो, जो भी हो जिसके पास skill है सबसे पहले उसकी मदद नहीं करते है तो दूसरी बात उसकी skill को destroy करने की कोशिश करते है और उसको मतलब जो उसकी strength है उसको मार मार के मार मार के उससे निकाल देते है और बिना skill के respect किये ये देश कभी अपने युवाओं को रोजगार नहीं दे सकता है simple बात है तो दूसरी चीज ये है तीसरी चीज है कि और ये मैं थोड़ा जो बॉर्डर पर हो रहा है उसके बारे में कहना चाहता है जो देश में हिंसा है नफरत है के उससा है इसका असर इसका effect दूसरे देश देखते हैं और उसका फाइदा उठाते है हमारी जो confused foreign policy है जो एक प्रकार से event based non-strategic foreign policy है उससे हिंदुस्तान को जबरदस नुकसान हो रहा है और बहुत भारी चोट लगेगी और मैं इसको दोहराता जाता हूँ मगर कोई सुनता नहीं है जैसे मैं covid के समय दोहरा रहा था कि भई problem आ रही है problem आ रही है कोई सुनता नहीं है तो ये भी ये भी बहुत जरूरी चीज़ है बट में ये कुछ नहीं हो सकता अगर एक हिंदुस्तानी दूसरे हिंदुस्तानी से नफरत करता है एक आदमी दूसरे को मानने की कोशिश कर रहा है ये कुछ नहीं हो सकता तो foundation, महबबद, एकता, इज़त, रिस्पेक्ट है लेकिए अंतर तो अंतर तो इस press conference के बाद भी आएगा अंतर तो व्यक्ति में continuous होता है non-stop होता है तो वो तो है बट जो जो मेरी foundation है जो new है उसमें मुझे कोई change नहीं दिखा उसमें वो foundation मेरी वो ही है जरूर मैं मतलब बहुत कुछ सीखा हूँ और हर रोज सीखता हूँ और सिर्फ यात्रा से नहीं हर interaction में से मैं सीखने की कोशिश करता हूँ तो evolution तो होता रहता है मगर जो जो founding principles है की वो उसमें इतनी change नहीं है वो मैं यह कह सकता हूँ वो और भी strong हो गए है वो कह सकता हूँ बट उसमें इतनी change नहीं आई उनकी view अलग है हमारी view अलग है तो उनका opinion हमारे से अलग रहता है हमारा अलग रहता है तो dichotomy तो कुछ है नहीं अलग opinions है नहीं अलग viewpoints है उनका viewpoint दूसरा है हमारा viewpoint दूसरा है विचारधारा दूसरी है विचारधारा की लड़ाई है उनको अपनी viewpoint रखनी चाहिए जैसे मैंने कहा अगर वो अपनी viewpoint बदलने तो हमारे लिए problem हो जाएगी क्योंकि हम अपनी viewpoint को अच्छी तरह नहीं समझ पाएंगे तो उनको जो लगता है वो करना चाहिए वो करना चाहिए और हमें जो करना है हम करेंगे dichotomy कोई नहीं यह बहुत पुरानी लड़ाई है यह भी बात मुझे समझ आई है यह actually अगर आप मुझे पूछो क्या change है मैं आपको उताता हूं कि यह मुझे समझ आ गया कि यह बहुत पुरानी लड़ाई है और यह राजनेतिक लड़ाई नहीं है यह मुझे समझ आ गया नहीं यह तो पूरे देश को obvious है कि BJP और Congress एक होई नहीं सकते क्योंकि अगर BJP और Congress एक होते तो नरेंद्र मोदी Congress मुक्थ भारत की बात कभी नहीं कर सकते मतलब होई नहीं सकता कि अगर BJP BJP की नेता कह रहे हैं Congress मुक्थ करो इसका मतलब वो कह रहे हैं कि BJP को भी मुक्थ कर बीजेपी इसको भी मिटा दो वो तो नहीं कह रहे हैं तो यह तो पूरा देश जानता है कि Congress और BJP ideologically बिल्कुल opposed है और यह पुरानी लड़ाई है पुरानी विचारधारा की लड़ाई है अखिलेश जी की भी जगह है और उनको यह option मतलब बोलने का option मिलना चाहिए और उनका perspective है वो उनके लिए ठीक है हमारा perspective है कि हमारी लड़ाई BJP के साथ है विचारधारा की लड़ाई है पुरानी लड़ाई है और इसको हम जीतेंगे नहीं एक बात मैं कहना चाहता हूँ देखिए एक बात ज़रूरी है कि ये अब ये अब ये tactical political fight नहीं रही मतलब कि उसमें एक group वहां आ जाए और एक group मिलके BJP को हरा दे अब वो गाड़ी गई क्यों क्योंकि हिंदुस्तान का जो पूरा infrastructure है institutional framework जो है अब वो एक विचारधारा के हाथ में है ठीक है और अब वो हिंदुस्तान की political space को पूरी तरह से dominate कर रहे है अब उनको हराने के लिए एक विचारधारा की जरूरत होगी और मैं opposition की बहुत respect करता हूँ और opposition के लोग मुझे बहुत अच्छे लगते हैं और मगर मैं ये कहना चाहता हूँ कि अगर आप समाजवादी पार्टी को देखें तो उनके पास एक national विचारधारा नहीं है वो यूपी में जरूर उनकी positioning है और उसको उन्हें defend करना है शायद उसलिए ना आएं बट national विचारधारा नहीं है समाजवादी पार्टी का आईडिया केरला में नहीं चलेगा करनाटक में नहीं चलेगा बिहार में नहीं चलेगा ठीक है तो एक central ideological framework structure की जरूरत है वो Congress Party ही दे सकती है और वो हमारा रोल है मगर हमारा रोल ये भी है कि जो opposition के लोग है वो comfortable feel करें और उनकी respect mutual respect मतलब वो भी हमारी करें हम भी उनके करें Congress मैं आपको एक बात लिखके दे देता हूँ भी Congress मद्यप्रदेश के चुनाओं को sweep करेगी BJP वहाँ दिखाई नहीं देगी मैं आपको guarantee करके आप लिख लो और उस समय मुझे बता देना मतलब अगर आप मुझे कोई question नहीं है कि वहाँ पर BJP मतलब दिखाई नहीं देगी क्योंकि वहाँ पर तो मैंने सोचा था कि महराष्टरा में मतलब मैंने जो वहाँ कहा कि महराष्टरा में बहुत अच्छा response मिला मद्यप्रदेश में तो total under current था मतलब तुफान आया हुआ है वहाँ पर मद्यप्रदेश में हर व्यक्ति जानता है कि BJP ने सरकार को चोरी करके पैसा दे के बना है तो पूरा पूरा प्रदेश गुस्से में आप ऐसे करिए लक्षमन सिंग्ली से बैठ कर लीजे शर्ट लगा लीजे बड़ी शर्ट लगाईए फाइदा हो जाएगा आपका अब आप उनसे पूछिए पहले पता नहीं मुझे थोड़ा मुझे ही confusion हो गई है पता नहीं पता नहीं अब क्या बोलूं Congress के मतलब senior नेता हैं बड़ मुझे confuse कर दिया कि मतलब कभी बाहर, कभी अंदर, कभी बाहर, कभी अंदर, कभी अंदर, कभी बाहर पता नहीं मुझे देखिए सबसे पहले मैं एक बात clearly कहना चाहता हूँ मैं शहीद परिवार का हूँ मेरे पिता शहीद हुए और मेरी दादी शहीद हुए यहाँ पर कोई है जिसके family में कोई शहीद हुआ कोई है यहाँ पर आप है आपके ब्रदर तो आपको मालुम है कि कैसी चोट लगती है क्या feeling आती है ठीक है तो मैं समझता हूँ और मैं जानता हूँ जब एक युवा अपनी जान देने के लिए खड़ा होता है और जब वो शहीद होता है तो उसके परिवार को क्या होता है मैं जानता हूँ समझता हूँ और बीजेपी के टॉप लीडर्शिप में कोई नहीं है जो समझता है यह मतलब अच्छी बात खड़ा बात नहीं है बट रियालिटी है कि उनके परिवार में कोई उनकी उनके पिता या उनकी दादी शहीद नहीं हुए तो मैं बहुत क्लिरली समझता हूँ और मैं यह भी चाहता हूँ मेरी जेनरल अप्रोच यह है कि मैं चाहता हूँ हमारा एक भी सिपाई किसी भी फोर्स का ना शहीद हूँ यह मेरी स्टार्टिंग पोजिशन है कि मतलब मैं यह नहीं चाहता हूँ कि हम इस चीज को कैशुली लें कि हम सेना को राजनेतिक फाइदे के लिए यूज करने है को उनके परिवानों को हो तो यह मेरे लिए बिल्कुल मतलब सेक्रोसेंट है मैं यह नहीं करना चाहता हूँ ठीक है मगर और मैं और जो हमारे मैं समझता हूँ जो बॉर्डर पे हमारे जवान आज खड़े हैं आप मेरी टी-शिर्ट की बात कर रहें क्या डिफिकल्टी सामना करनी पड़ती हैं और मैं उनसे प्यार करता हूँ हर हर सोल्जर से और मैं चाहता हूँ कि उनको कुछ ना लगे चोट ना लगे जब हम जब नैशनल लवल की लीडर्शिप strategically काम नहीं करती है इंटरनेशनल रिलेशन्स में जियो पॉलिटिक्स में एक दम रिस्पॉंस आता है और हमारी सरकार ने जो चाइना का मामला है उसको completely mishandle कर दिया है ठीक है और मैं आपको कहा है मेरी thinking है देखे हमारी foreign policy का क्या लक्ष था और Congress Party ने successfully क्या किया था कि चाइना को और पाकिस्तान को एक कभी नहीं होने देना है यह central हमारा concept था ठीक है और यह काम हमने बहुत successfully किया UPA तूटक आज पाकिस्तान और चाइना एक हो गये और यह कोई मामूली बात नहीं है यह बहुत गहरी बात है यह dangerous बात है ठीक है और यह क्यों हुए है क्योंकि हमारी सरकार ने miss handle किया है हमारी सरकार ने foreign policy को miss handle कर दिया है और जो broad structure है foreign policy का उसको वो समझे नहीं ठीक है अब मैं कह रहा हूँ कि यह दो एक हो गए है अब risk है और कहीं न कहीं यह कुछ न कुछ करेंगे preparation में दो तीन चीजों की ज़रूवत है सबसे पहले आपको SENA वायू SENA नेवी जो भी हमारे structures है उनकी बात सुनने है वो क्या कह रहे है उनकी बात सुनने है उसकी respect करने है इसका मतलब जो आप political use कर रहे हो उसको आपको बंद करना पड़े एक डम दूसरी बात जो हमें precautions लेने है और वो military precautions हैं मगर non-military precautions हैं वो आप शुरू कर दीजिए तीसरी बात जो border पे हो रहा है उसको आप छुपाईए मत क्योंकि चाइना को message जा रहा है देकि चाइना 2000 स्क्वेर किलोमेटर हमारी जमीन ले गया है चाइना को message प्रदान मंत्री जी ने कहा कि कोई अंदर नहीं आया मैं आपके घर के अंदर आ गया ठीक है और पिर मैंने आप से का भी यह मैं नहीं आपने मुझ से का कि नहीं तो आप तो आई नहीं तो मैं कौन से message ले जाओंगा तो यह message उनको जा रहा है तो हमें clearly यह कहना है भी आप अंदर आयो publicly कहना है आप अंदर आओ निकलो यहां से तो यह सरकार इस पे confusion में है और मैं चाहता हूँ कि यह confusion हटे अब मेरे बारे में क्या करते है जब मैं सरकार की बात करता हूँ एक दम कहते हैं मैं आर्मी की बात करना हूँ नहीं मैं आर्मी की बात नहीं करना हूँ मैं सरकार की बात करना हूँ सरकार में और आर्मी में फरक है सरकार ने गल्ट निर्ने लिये है तो सरकार को आर्मी के पीछे Navy के पीछे Air Force के पीछे नहीं चुपना चाहिए यह कायरता है और सरकार को ओनप करना चाहिए कि हम ने यह किया यह गलती हुई अब इसको हम ठीक कर रहे हैं और हम उनको मदद करेंगे पूरा opposition, सिर्फ मैंने पूरा opposition सरकार को मदद करेगा अगर बताए है तो क्या हुआ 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 The idea of भारत जोडो is a framework it's a way of working it's a way of thinking so of course I am not the Congress President and a lot of that work now the Congress President will probably do but it is about bringing people together and making them comfortable, you know respect basically शुक्रिया राहुल जी शुक्रिया राहुल जी भारत जोडो यात्रा फिर से वारत जोडो यात्रा फिर से I need to ask, I need to ask the new year question myself now because because my one question I get so why am I not allowed to use a teleprompter मैंने क्या गल्ती किये मतलब आप प्रदान मंत्री को teleprompter use करने देते हो आप दूसरों को भी teleprompter use करने देते हो तो मुझे क्यों नहीं नहीं मगर option तो देना चाहिए और एक और सवाल है रहा हुआ है नहीं मेरा दूसरा है नहीं मेरा दूसरा भी सवाल है और और भी अच्छा सवाल है ये सवाल मैं मतलब बहुत interesting सवाल है आपने वो अदानी जी को वो option दे दिया जो आपने प्रदान मंत्री को भी नहीं दिया कुर्सी बदलने का तो मतलब ये हो क्या रहा है अदानी जी को टेले प्रॉम्टर गुर्सी बदलने का option अदान मंत्री को टेले प्रॉम्टर का option और हमें कुछ नहीं मतलब हमने क्या गलती कर दी क्बई प्रॉम्टर क्बड़ने कर द99 अबड़ने का थे बपिया